सब्सक्राइब कीजिए डीटीएच टीवी गाइड को और इस नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए और चैनल की हर लेटेस्ट अपडेट पाइए सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, डीटीएच टीवी गाइड में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज मैं बात करूंगा डीडी फ्री डिश को लेकर। दोस्तों, इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो तनाव चल रहा है, जो जंग आपस में जो जंग चल रहा है जम्मू और कश्मीर को लेकर, उस जंग में अब डीडी फ्री डिश बड़ा हिस्सा लेने वाला है। यानी कि इंडिया और पाकिस्तान का जो जंग है वो अब डीडी फ्री डिश के ज़रिए लड़ा जाएगा। आप सोच रहे हैं कैसे? आज हम इस वीडियो में इसी टॉपिक को लेकर बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को एक बात सूचित कर दूं, इंडिया और पाकिस्तान का जो जंग है वो अब डीडी फ्री डिश के ज़रिए भी चलाया जाएगा। आप सही सुन रहे हैं, इंडिया और पाकिस्तान के बीच जम्मू और कश्मीर को लेकर जो तनाव चल रहा है, दो देश के अंदर जो जंग चल रहा है जम्मू और कश्मीर को लेकर, वो आप डीडी फ्री डिश के ज़रिए लड़ा जाएगा। ये नया कदम उठाया है केंद्रीय गृह मंत्रालय और सूचना और संप्रसारण मंत्रालय ने। कैसे, हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल जम्मू और कश्मीर के जो बॉर्डर एरिया है, उन एरिया में जो गांव है, उन गांव में रहने वाले लोगों में पाकिस्तान अपने देश के टीवी चैनल के ज़रिए प्रोपेगेंडा फैलाते हैं और इंडिया के खिलाफ उन जम्मू और कश्मीर के लोगों को भड़काते हैं। और इंडिया गवर्नमेंट का ये मानना है कि ये सारे जो प्रोपेगेंडे हैं जो पाकिस्तान फैला रहा है इंडिया के खिलाफ, उसका एक माध्यम है पाकिस्तान का टीवी चैनल। पाकिस्तान के जो टीवी चैनल है वो टीवी चैनल का टेरेस्ट्रियल जो सर्विस है, कवरेज एरिया है, वो इंडिया के बॉर्डर एरिया के उन गांव में पहुंचता है और उसी टीवी चैनल के ज़रिए पाकिस्तान अपना झूठा प्रोपेगेंडा फैलाते हैं। और यहाँ पे एक बात गौर करने की है कि इंडिया का जो रीजनल चैनल है वो उन गांव में उसका कवरेज नहीं पहुंच पाता है, इसलिए इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो संदेश दिया जाता है जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, वो उन लोगों के पास नहीं पहुंच पाता है और उस चैनल के ज़रिए सरकार की बात भी उन लोगों के पास नहीं पहुंच पाता है और वो लोग पाकिस्तान के झूठे प्रोपेगेंडे का शिकार बन जाता है। और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि जम्मू कश्मीर के जो बॉर्डर एरिया के लोग हैं उनको डीडी फ्री डिश मुफ्त में दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के बॉर्डर एरिया में रहने वाले तीस हज़ार यानी कि थर्टी थाउजेंड ग्राहकों को, परिवारों को DD free dish set top box free में दिया जाएगा। आप स्क्रीन पे जो कम्युनिकेशन नंबर देख रहे हैं, इस कम्युनिकेशन नंबर के तहत 16 अक्टूबर 2018 को जम्मू कश्मीर के डिविजनल कमिश्नर और डेप्यूटी कमिश्नर को ये नोटिस जारी किया है कि जम्मू, सांबा, कठुआ, राजौरी, पुंछ और खतून के एरिया में जो गांव है उन गांव में कौन-कौन से घरों में डीटीएच नहीं है, उनका एक लिस्ट तैयार करने के लिए कहा है। और उन सब घरों में से तीस हज़ार घरों को यानी कि तीस हज़ार फैमिली को डीटीएच कनेक्शन मुफ्त में दिया जाएगा डीडी फ्री डिश का। तो अगर आप रहते हैं जम्मू और कश्मीर में तो आपको भी ये सेट टॉप बॉक्स मिल सकता है। आप आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि डीडी फ्री डिश ही क्यों? डीडी फ्री डिश ही इंडिया का एकमात्र फ्री टू एयर सर्विस है जिसमें 100 के आसपास चैनल फ्री में देखने को मिलता है और डीडी फ्री डिश इंडिया में बहुत पॉपुलर भी बन चुके हैं। और डीडी फ्री डिश का कवरेज पूरे इंडिया में कहीं भी मिलेगा। और डीडी फ्री डिश का जो सिग्नल है वो टू फीट साइज के डिश एंटेना में आसानी से रिसीव किया जा सकता है। और डीडी फ्री डिश प्रसार भारती यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के दायरे में भी आता है और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने जम्मू और कश्मीर के उन बिछड़े गांव को पाकिस्तान का उस झूठे प्रोपेगेंडे से बचाने के लिए डीडी फ्री डिश को ही चुना है, ताकि डीडी फ्री डिश के ज़रिए सरकार अपना संदेश जो है, अपनी जो बात है वो उन लोगों के सामने रख सके। तो जम्मू और कश्मीर के viewers DD free dish enjoy कीजिए और अपने आप को झूठे प्रोपेगेंडे से बचाइए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। आप सब अच्छे रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।